बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली ਨੂੰ कैसे हैं आप? ਤੁਸੀਂ ठीक हो? फेसबुक वाले ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ठीक हो? मैं ना कभी बच्चों को डांट भी लेती हैं। मैं कभी कभी अपने बच्चों को बहुत थोड़ा सा डांटती हूँ हैं। ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਕਸਰ ਕਹਿੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹਾਂ कि बच्चों अगर आपकी ना जूतियाँ उल्टी पड़ी हुई ना तो फिर इसका मतलब होता है कि उसको मार पड़ती है जिसकी जूती उल्टी होती है। ਤੇ ਜਿੱਦਣ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਾਂਟਾਂ ਤੇ ਉਦਣ ਹੀ ਮੇਰੀ ਜੁੱਤੀ ਉਲਟੀ ਕਰਕੇ ਆਪੇ ਹੀ ਰੱਖ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਮੰਮਾ ਨੂੰ ਮਾਰ ਪਊ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ मार तो कभी हमने अपनी अम्मी के घर नहीं खाई है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की सीधी नज़र थी कि काम ही बड़े अच्छे हुए हैं। तो बाबा जी आज हम बनाएंगे बड़े ही मज़े के सॉफ्ट जो है ना कुलचे। तो शायद किसी को याद हो कि गली में हमारे बचपन में कुलचे सेल करने वाला आता था ਤੇ ਅਸੀਂ ਅਕਸਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕੁਲਚੇ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਨਾਸ਼ਤਾ ਕਰੀਦਾ ਸੀ <laughs> तो बड़ा ही अच्छा लगता था। मैं कहा चलो मैं ना वही कुलचे बनाती हूँ तो शायद बन ही जान। मैंने यहाँ पे आप लोगों ने बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट है। मैंने one fourth cup two fifty gram का कप है, वन फोर्थ कप मैंने दूध डाला है, एक चम्मच चीनी और दो चुटकी मैंने नमक डाला, आधा कप मैंने पानी डाला है और चार चम्मच मैंने भर के दही के डाले हैं, वन टीस्पून मैंने बेकिंग पाउडर डाला है इसके अंदर। तो आई चीज़ां ਪਾਈਆਂ ना ये तक, हाँ जी बस ये चीज़ें डाल के एक कप मैंने गंदम का आटा डाला है, 250 ग्राम का जो है वो मैंने साबा लगाया है और दो कप मैंने डाले हैं मैदे के। तो भाजी ये सारा कुछ ਪਾ के आप लोगों ने यहाँ पे इसे कर लेना है अच्छे से मिक्स। वन टेबल स्पून मैंने ऑयल भी डाला है। ये चीज़ें बिल्कुल परफेक्ट आपके कुलचों के लिए हैं, बहुत ही अच्छे कुलचे बनेंगे, बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। तो फिर इसको हमने अच्छे से इस तरह जो है ना मिद लेना है। तो मिद मद के तो भाजी बस जब ये कंबाइन हो जाए तो इसको यहाँ से चुक के, जैसे अभी मैं इसको गूंदूंगी ना, आप लोगों ने सेम इसको इसी तरह गूंदना है। तो बड़े ही सॉफ्ट नरम से मज़े के, और आपके दो दिन बिल्कुल भी ये नान अकड़ेंगे नहीं, अगर दो दिन पड़े भी रहेंगे तो उसी हालत में रहेंगे। जैसे मैंने अभी इसको मसला है इसी तरह आप लोगों ने मसलना है। तो फिर इसको इस तरह बॉल की शक्ल में बना के ना एक भांडे में डालें ऑयल, ऑयल को इससे लबेड़े, ये जो बॉल बनाया है तो बस इस तरह करके एक आप रुमाल को करेंगे गीला, ਇਹਨੂੰ ਗਿੱਲਾ ਕਰਕੇ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ दे दो। वो इसलिए कि मौसम चेंज हो गया, ये जो आटा गूंदा है इस पर सिकरी ना आए, वो आ जाते हैं ना, ड्राई सा हो जाता है ना, वो ना हो। तो बाबा जी इसको रखेंगे एक बन्ने। तो फिर अब हम जाते हैं वेदर देखने। रात भी किनमिन किनमिन बारिश होती रही, टप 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 की आवाज़ें आती रहीं। तो अब सुबह भी हुई, तो अभी हट जाती है, होने लग जाती है। और देखें ਇੰਨਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਦਾ ਫਾਇਦਾ, ਇੱਥੇ ਇੰਨੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਸੜਕਾਂ ਧੁਲ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਪੌਦੇ ਵਿਚਾਰੇ ਵੀ ਧੁਲ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਪੌਦਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਕੋਈ ਧੋਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਵੀ ਚੱਲ ਤੂੰ ਅੱਜ ਗੰਦਾ ਹੋਇਆ ਖੜਾ, ਤੇਰੇ ਤੇ ਮਿੱਟੀ ਪੈ ਗਈ, ਤੈਨੂੰ ਧੋ ਦਈਏ।
तो बारिश से ही धुल जाते हैं और वो सब्ज़ सब्ज़ इतने मज़े के प्यारे लगते हैं। तो थोड़ा बहुत बच्चों ने जो बुक्स पढ़ते हुए करते हैं, इधर उधर रखते थे, वो चुकी और मैंने रख दी हैं। तो फिर मैंने दो प्याज बड़े साइज़ के लिए हैं, उनको मैंने पानी डाल के कर लिया है ब्लेंड। वैसे तो मैंने ब्राउन करना था, उसको उसी तरह खाने में गलाना था, लेकिन मैंने ना शॉर्ट कट लिया। अच्छा मैंने ये दो प्याज बड़े साइज़ के ब्लेंड कर लिए पानी डाल के और वन टेबल स्पून वहाँ पे मैंने वो लहसुन अदरक रखा और एक किलो मैंने kaleji और दिल लिया है, ये बीफ का है। इसको मैरिनेट करेंगे। थोड़ी सी हल्दी, एक चुटकी होगी, हाफ़ टेबल स्पून मैंने नमक डाला है, ज़रा ग्रेवी सी बनेगी और हाफ़ टेबल स्पून मैंने खुश्क धनिया डाला, हाफ़ टेबल स्पून मैंने ज़ीरे का पाउडर डाला है और हाफ़ टेबल स्पून मैंने क्रश चिल्ली डाली है। मसाले कम ज़्यादा कर लें अपने हिसाब ना, बच्चों वाला घर है, मिर्च बहुत हल्की खाते हैं इसलिए काली मिर्च भी मैं ਇੱਥੇ ਹੀ ਪਾਤੀ। तो गरम मसाला जो है वो हम एंड में डालेंगे। बस इसको हम डाल के करेंगे मैरिनेट। बाबा जी मैरिनेट करने से पहले एक चीज़ रह गई है, वो है सिरका। कुछ लोगों को बड़ा होता है कि जी kaleji में से आ रही है स्मेल, तो अगर आप ये वन टेबल स्पून एक किलो में सिरका लगा लेंगे और मैरिनेट करके रख देंगे, कभी kaleji में स्मेल नहीं आएगी। और ये मैंने सिंपल धोई है, तो पाजी मैं कोई सिरका भी नहीं लगाती, जैसे मेरी अम्मी कुछ भी नहीं लगाती थी, kaleji बनाते थे भून भून के इतनी मज़े की बनती थी, कोई स्मेल शमेल नहीं आती थी। मैं भी ऐसे ही बनाती हूँ, लेकिन मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਣ ਵਾਸਤੇ कि आपको इशू है तो आप लोग ये लगा लें, ठीक। तो आज मैं भी ला लिया। तो बेटी ने और मैंने वहाँ से मसाले ਚੱਕੇ जगहों पे रख दिया और उसको आज बड़ा है कि मामा के साथ मैं कुकिंग करवाऊँ, मैंने कहा आप ऑयल डालो और फिर मैंने इसमें डाल दिया, ब्लेंड किया प्याज।
हाँ जी मोमन क्या कर रहे हो बेटे?
Je, je efface.
अच्छा सफाई कर रहे हो इसकी। ये स्पाइसेस के बॉक्सेस हैं। वेरी गुड मोमन, मेरा बहुत ही प्यारा बेटा है, नाइस। ये देखें जी वेदर बड़ा खूबसूरत आज मौसम, एक दिन धूप निकली फिर से बहुत प्यारा, रात में बारिश हुई। तो बाबा जी ये करेंगे अभी बंद और आएंगे हम खाने की वल। <laughs> सबसे पहले ये बड़े वाला आना बेटे, ये वाला आना है, ये वाला आना है, ये वाला।
हाँ जी, तो मैं अपने से
आप अपने हिसाब से सेटिंग करेंगे, कर लें कर लें जैसे करें। जो बड़े बॉक्सेस हैं उनको पीछे करें तो वेल रहते हैं।
अच्छा, जब भी आप कोई पानी डाल के ब्लेंड चीज़ करके पकने के लिए घी में रखते हो ना, तो वो छींटे बड़े उड़ाती है, ਤੁਹਾਡਾ ਚੁੱਲ੍ਹਾ ख़राब हो जाता, तो आसपास बेंच टॉप जो है उस पर छींटे पड़ जाते हैं। तो उसका ये एक सलूशन है कि ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਢੱਕ ਦਿਓ ਉਹਦੇ ਢੱਕਣੇ ਨਾਲ। ਬਸ ਉਹ ਕੜਾਹੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਢੱਕਣੇ ਨਾਲ ਢੱਕ ਦਿਓ। <laughs> तो ਢੱਕਣਾ भी कहती मेरे पास होना चाहिए। जैसे हम कहते हैं हमारा जीवन साथी हमारे साथ हमारी नज़रों के सामने होना चाहिए। ਇੱਦਾਂ ਦੇਖੋ ਕੜਾਹੀ ਦਾ ਹਾਂਡੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਢੱਕਣਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦਾ ਸਾਥੀ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ। तो लहसुन अदरक पेस्ट डाल दिया, उसका कलर चेंज हो गया, ये देखें प्याज का। फिर बेटी कहती मैं कला कले कलाजी <laughs> kaleji डालनी है। तो बाबा जी ਪਾਈ kaleji, उसको अच्छी तरह भूना। अच्छा लहसुन अदरक का जो पेस्ट है वो ग्रीन इसलिए हो गया कि मैं ना जब पीस रही थी ना, बातों में लगी तो बीच हल्दी डाल दी, तो वो हल्दी वाला पेस्ट है वो इस कलर में आ गया। नहीं तो आप देखते हो कि मेरे जो लहसुन अदरक का पेस्ट है वो बिल्कुल फ्रेश येलो कलर में होता है। तो ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਸੁੱਟਣਾ तो है नहीं, इसको मकाएंगे। अच्छा ये मैं ले आई जो टोमेटो पेस्ट की ट्यूब। बाबा जी आप कभी भी ना लेके आए, ये बहुत तंग करती, इससे निकालना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन मैं ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਲੜ ਲੁੜ ਕੇ ना ये <laughs> ट्यूब को इसमें से मैंने तकरीबन एक बड़ा टमाटर होगा पेस्ट का, उस साइज़ का मैंने इसमें डाल दिया। उसको अच्छी तरह भून लिया। घी में kaleji को बनाना है, tawa kaleji सेम ऐसे बनाए, मेरे पास बड़ा तवा नहीं था, उस पर मैंने नहीं तो बनानी थी, आप तवे पे बना लो, मैंने कढ़ाई में बनाई बाबा जी। इसको मैंने भून बान के बड़ा अच्छा सा मैंने इसको बनाया है। इसकी भूनने से स्मेल जो है ना वो ख़त्म हो जाती ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਿਰਕਾ ਨਾ ਵੀ ਪਾਓ। फिर मैंने क्रीम डाली, ऑप्शनल आप ਪਾਣੀ ਪਾ ਲਓ, नहीं ਪਾਣੀ ਨਾ ਪਾਓ, तो बस इसको आप लोग अच्छी तरह भूनते जाएं। अगर आपकी kaleji नीचे लग रही है तो फिर आप थोड़ा सा पानी डाल के इसको भूनते रहें तो वो आपकी बन जाएगी। ऊपर से मैंने गार्निश के लिए काटी हरी मिर्चें, ध्यान से काटिएगा, हरी मिर्च तीखी भी होती है। ਧਨੀਆ ਮੁੱਕਾ ਸੀ तो मैंने स्प्रिंग अनियन ऊपर डाल दिए। देखें बाप बहुत ही मज़े की, बड़ी खूबसूरत। आगे इसको जैसे मैंने इसकी प्रेजेंटेशन करनी है ना, ਤੁਸੀਂ वो देखियो। फिर वो जो आटा है ना उसको कम से कम दो घंटे रेस्ट ज़रूर देना। ये ईस्ट वाला आटा नहीं, ये मैं कुलचे सादा से बनाने लगी हूँ, ठीक है। तो मैंने इसके छोटे छोटे जितने मुझे रिक्वायर थे मैंने पेड़े डाले और बड़े बेटे को कहा कि आप इसको ग्रीस कर दो इस ट्रे को, इसमें मैं पेड़े रखूँगी। तो ਭਾਜੀ इसमें मैं सारे पेड़े बनाती गई और रखती गई। ਪੇੜਾਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਚਮੇੜਤਾ ऑयल, तो फिर मैं ऊपर भी ऑयल लगा दिया। तो ਇੱਥੋਂ ਭਾਂਡੇ ਚੁੱਕ ਕੇ चीज़ जगह की क्लियर, तो लगा के इसको टेन मिनट रेस्ट के लिए दे दिया। फिर बहुत ही मज़े के आपके जो है जो भी आपने चीज़ बनानी है वो बड़ी अच्छी बनेगी। तो फिर एक बारी ਦੱਸਾਂ बन रहे हैं कुलचे। अच्छा एक पेड़ा ਚੁੱਕਾ, दस मिनट रेस्ट के बाद खुश्क आटा लगाया, लेकिन खुश्क आटा ना लगाएं तब भी फैल जाएगा, नेक्स्ट आपको बताऊंगी। मैंने ना यहाँ पे इसको किया इस तरह करके फैला लिया, फैला के अब इसी पे मैंने ना कलौंजी के कुछ दाने जो है ना वो डाल लिए। आप यहाँ पे धनिया भी डालें फ्रेश, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਧਨੀਏ ਦਾ ਕਾਲ ਹੀ ਪਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਸਲੀਕਾ ਜੀ ਦੇ ਦਵਾਖਾਨੇ 'ਚ ਨਹੀਂ <laughs> ਲੰਗਰ ਖਾਨੇ में, तो वो मेरे पास अभी फ्रेश है ना फ्रोज़न है।
अच्छा तो बाबा जी फ्रेश फ्रोज़न ਛੱਡੋ, ये ना जी मैंने इसको बेला और इस तरह हाथ से इसकी एक साइड को खींच के ज़रा ऊपर को किया, इस शेप के मैंने बनाने हैं कुलचे, ये इतने अच्छे लगते हैं। अच्छा अब जब इसे
ये नॉन स्टिक तवा नहीं होना चाहिए कुलचा बनाने के लिए, लेकिन मेरे पास नॉन स्टिक तवा है, दूसरा मेरे नीचे स्टोर में पड़ा, मैंने वो ਕੱਢਣਾ याद नहीं रहा, ਅੱਜ ਇੱਕ ਦੋ ਗੱਲਾਂ मिस हो गई। अच्छा, इसको नीचे आपने इस कुलचे के ना दूसरे तवे पे नीचे पानी लगा के ना इसको आपने तवे में डालना, वो चिमट जाएगा। फिर ऐसे साइड पे कर करके ना जो इसकी फ्रंट साइड है उसको सेक लेना, ठीक। लेकिन अभी मेरे पास वो वाला नहीं था तवा, चलो ਅੱਗੇ इंशाल्लाह नेक्स्ट हम जो है ना उस पर बना लेंगे। ये मैंने आपकी खातर बना के दिखाया है। तो आप लोगों ने ना इसको सेक के ना बाद में उतार के ये लगा देना है, तो आपका ये बहुत प्यारा बिल्कुल कुलचा बन जाएगा। लेकिन ये अब दोनों तरफ से मैंने तवे के ऊपर ही सेका है, तो ये इस टाइप का बना, सॉफ्ट, मज़ेदार, लजीज। अच्छा तो बाबू जी बाकी सारे बनाऊंगी इस पे, ये तंदूर पे। तो वही मैंने बगैर खुश्क आटा लगाए पेड़े को उठा के हाथों से फैला लिया और उंगलियों से ऐसे ना थोड़े से इसमें हमने मोरियाँ सी कर ली करके, तो बस इसको उठा के हम तंदूर पे डाल देंगे। तंदूर के बारे में बहुत पूछते हैं, तो पाजी आज लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट में बता देते हैं। ये नीचे से पक गया, इसको उठा के तंदूर के अंदर रख देना है। इलेक्ट्रिक तंदूर है, पेरिस से ही लिया है, 55 यूरो का है, इसका ब्रांड तंदूर ही है, जहाँ से लिया है वो डिलीवरी नहीं देते हैं, इसलिए बाबा जी आपको वहीं से लेना पड़ेगा। तो फिर ये देखें नान बन गया, तकरीबन 25 से 30 सेकंड में अंदर से बन जाता है। तो ऊपर बनाएं आप, ए, कितनी देर लगी, जब नीचे से ब्राउन हो जाए तो उसको उठा के अंदर डाल दें। फुल पे आप लोगों ने इसको चला लेना है। तो ये मैं बनाती गई ये कुलचे से, और इसके ऊपर लगाते गए हम क्या कहते हैं मक्खन लगाते गए, मक्खन में धनिया डाल के लगा दें एज you like. अभी मैं बनाऊंगी एक चीज़ वाला। चीज़ मैंने उठाई, उठा के कोई भी चीज़ ले लो, इस पेड़े के अंदर डाली, उसको भी मैंने गोल कर लिया, पेड़े को भी किया, तो बस ऐसे इसकी एक गठली सी बना के ना, ਜਿੱਦਾਂ ਸਲੀਕਾ ਜੀ ਪਰਾਠੇ ਦੀ गठली बनाते वो बना के ना, जैसे भरा हुआ पराठा आलू का या कोई भी चीज़ का बनाती हूँ, तो बस इसको दोनों हाथों से ऐसे थपथपा लेना है। कोई खुश्क आटा नहीं लगाया क्योंकि ऑयल ही इतना लगाया, उसी से ही इसको हमने बढ़ा लेना है। बस भाजी ये बढ़ा के ये चीज़ वाला नान इतना मज़ेदार, सॉफ्ट, बहुत ही टेस्टी, सुपर सुपर भी ਇਹਦੇ ਅੱਗੇ कोई चीज़ ही नहीं। <laughs> कुछ लोगों के आगे तारीफ़ करते हैं ना या कुछ चीज़ की तारीफ़, तो तारीफ़ भी ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ। ये देखें कैसा खूबसूरत। बस ध्यान रखना है जब आप तंदूर के अंदर चीज़ सेकते हो ना, ध्यान रखना है कि वो ऊपर से सड़ ना जाए, ये बड़ा ध्यान रखना पड़ता है। बाकी ਤੁਹਾਡੀ अपनी मर्ज़ी, बेटी आती गई वो लेती गई और उसको बड़ा शौक है आज चढ़ा हुआ काम करने का, तो ऊपर उसके लगा रही थी क्या कहते हैं मक्खन, कहती मैं लगाती हूँ तो आप बनाती जाएं। माशाल्लाह छोटे छोटे टास्क बच्चों को ज़रूर काम करने के दिया करें, बच्चों को फिर काम करने की आदत पड़ती। सॉफ्ट देखे कितने। तो यहाँ से हम डियरेस्ट व्यूअर्स चुकेंगे नान कुलचे तो रखेंगे वहाँ। ये कुलचे का भी अपना ही कमाल है, मुंह में जाके घुल जाएगा और इतना मज़ेदार लगेगा। अच्छा जो तरीके से मैंने आज ये बनाया ऐसे kaleji, मैं ना ये एक पाकिस्तान में रेस्टोरेंट में ऐसे kaleji ना कुलचे पे रख के, सैलड रख के खाई थी तो बड़ा ही अच्छा लगा था। मैंने वो याद आ गया, मैं कहा चलो आज वैसे ही बनाते हैं। सैलड मैंने प्याज और बंद गोभी का बनाया, पर्पल का पर्पल ही मेरे पास प्याज है, दोनों मिक्स करता। ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਸੈਲਡ, ਟਮਾਟਰ, ਖੀਰੇ ਜਿਹੜਾ बारीक बारीक काट लें, काट के इस तरह सैलड बना के kaleji रखें मसाले वाली, कुलचे के ऊपर, नान के ऊपर, ऊपर सैलड रखें, चटनी ग्रीन डालनी वो भी डाल लें, तो फिर ये आपकी इतना मज़ेदार ये kaleji कुलचा बन जाएगा ना, बहुत ही अच्छा। बाकी जो है जिसको वैसे चाहिए था वैसे दे दिया, जिसको ऐसे चाहिए था कि बस जैसे साइड पे रख दो जी kaleji तो ना रख दो जी रोटी तो हम खा लेंगे। तो मैंने आज सब के नानों पे, सब के कुलचों पे, कुलचे और नान में ना फ़र्क होता है, ठीक है। अब ये देखें, ये है चीज़ वाला, इतना अच्छा, ये देखें सॉफ्ट, देखें कितना, ਅੰਦਰੋਂ ਵੀ ਪੱਕਿਆ ਬਾਹਰੋਂ ਵੀ ਪੱਕਿਆ, ਪੱਕਿਆ ਹੀ ਪੱਕਿਆ ਹੋਇਆ, <laughs> बहुत अच्छा बना। फिर ये जो है वो मेरा प्लेटर है, सबको दे दिया खाना, सबको खाना देती हूँ। फिर होती है कि मैं चले अब अपना भी डाल लूँ, कोशिश होती सारे माशाल्लाह से इकट्ठे खाना खाएं ताकि बच्चे ये बात सीखें कि मिलजुल के खाना है। खाने के वक्त टाइम ज़रूर निकाला करें, मिलजुल कर फैमिली के साथ बैठा करें, एक दूसरे से बात डिस्कस किया करें। डिस्कस करनी है, ये नहीं भी ਤੁਸੀਂ ਲੜ ਕੇ ਤੇ ਡੰਡੇ ਸੋਟੇ ਚਲਾ ਕੇ ਉੱਠੋ, <laughs> इसलिए नहीं बैठना, सुलह से बैठें, प्यार की बात करें, किसी में मिस्टेक है बताएं, तहम्मुल से सुने। तो बाकी बस ये बात ज़रूर सोचें कि हर इंसान में शैतान वारदात करता है, हर वक्त करता है। <laughs> तो इसलिए बाबा जी ये सोच के एक दूसरे को माफ़ करें, तहम्मुल से बात सुनें और समझाएं।
एकम जी ये देखें जी हुरैन की फ्रॉक, हुरैन इतनी हैप्पी होती है फ्रॉक पहन के, बहुत हैप्पी होती। उस बाय फॉर you मम्मा ने बाय की, वाह बहुत नाइस। करीब से दिखाएंगे। अच्छा जी मैं अपने डियरेस्ट व्यूअर को दिखाऊं कि ये जो फ्रॉक है ना, हुरैन पीछे हूँ, ये हुरैन की मम्मा ने सी है, सलीका जी ने। <laughs> मैंने अपने हाथ मुबारक से ये फ्रॉक सिलाई की है। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मेरी बेटी जो है ना वो pakistani ड्रेसेस जिसमें फ़्रॉक पहने। तो ये फिर मैंने बड़ी चुनट वाली, बड़ी मोहब्बत से, शायद इधर से क्लियर भी नहीं नज़र आ रही, तो इसके लिए फिर बनाई है, तो बड़ी प्यारी बनी है ये। मेरे पास वक्त नहीं है कि मैं बच्चों के कपड़े स्टिच कर सकूं, लेकिन फ़्रॉक जो है ना ये बड़ी प्यारी स्टिच हुई है, बड़ी चुनट वाली हुई।
जब मेरी बेटी फ़्रॉक पहनती है तो बहुत खुश होती, बड़ी हैप्पी होती है। मुझे कह रही है सभी को मेरी फ़्रॉक दिखाओ, तो इसलिए फिर मैंने दिखा दी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। Thanks for watching.